दोस्तों, ऐसा हो कि आपका फोन आपके जेब में हो और आप जैसे ही अपने कमरे में एंटर करते हैं तो आपका फोन आपके जेब में ही charge होना शुरू हो जाए। मैं बात कर रहा हूं ऐसे एक True wireless Technology की जो कि आपका over the air आपके phone को आपके जेब के अंदर या फिर आपके अगर कलाई पे कोई भी स्मार्ट बैंड या फिर स्मार्ट वॉच बना हुआ है तो उसे वो charge कर देगा। हालांकि अगर इलेक्ट्रिसिटी को वायरलेसली भेजने की बात आती है तो पहला नाम आता है निकोला टेस्ला का, जिनकी ये योजना थी हर घर बिजली, वो भी बिना वायर के, मतलब वायरलेसली हर घर बिजली पहुंचाना, उनका ही ये एक आइडिया था। और over the air power भेज के किसी भी डिवाइस को charge करना कोई नई बात नहीं है। ऐसी बहुत सारी companies हैं जिन्होंने कि बहुत ज्यादा ट्राई किया और वो थोड़े बहुत सक्सेसफुल भी हुए, लेकिन वो प्रोडक्ट उनका पूरी तरह से कंट्रोल्ड, सेफ और इफिशियंट तरीके से पावर डिलीवर नहीं कर पा रहा था, इसलिए उनके प्रोडक्ट आपको अपने पास देखने को अभी तक नहीं मिलते हैं। लेकिन thank you है इन सारी companies का, क्योंकि इनके इतने सारे अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट्स का ही नतीजा है कि आपको आगे चल के एक True wireless Technology जो कि आपके phone को कहीं से भी charge कर दे देखने को मिलेगा। और अगर मैं कुछ ऐसे ही अनसक्सेसफुल स्टार्टअप्स या फिर companies की बात कर लूं तो आपको 2017 में याद होगा या फिर आप इसे ढूंढ भी सकते हैं, ubeam नाम का एक वायरलेस चार्जिंग स्टेशन या फिर एक चार्जिंग पाइल का prototype आपको देखने को मिला था, जो कि अल्ट्रासोनिक वेव की हेल्प से किसी भी डिवाइस को ट्रू वायरलेसली तरीके से charge कर पा रहा था। लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं एमआई की। एमआई ने अपना एक prototype दिखाया है जिसका कि नाम है mi air charge, जो कि आपको ट्रू वायरलेस है, यानी कि over the air आपके डिवाइस को, आपके phone को charge कर देगा। और मैं आपको यहाँ पे यह भी बता दूं कि ये जो एक चार्जिंग पाइल है या फिर एक चार्जिंग स्टेशन है, यहाँ पे कोई भी आपको ची स्टैंडर्ड यहाँ पे नहीं लिया गया है, जो कि आप नॉर्मली किसी भी wireless charger में देखते हैं, जहां पे कि आपको मैक्सिमम डिस्टेंस जो है आपके डिवाइस से आपके charger की वो 4 सेंटीमीटर होती है। अगर उसकी दूरी 4 सेंटीमीटर से ज्यादा बढ़ जाती है तो फिर आपका phone charge होना वहां पे बंद हो जाता है। लेकिन यहां पे मैं बात कर रहा हूं एक true wireless charger की, जो कि आपका over the air आपके डिवाइस को charge कर देगा। यानी कि आप अगर कमरे में काउच पे बैठ के कुछ भी देख रहे हैं, कोई भी काम अपने phone के अंदर कर रहे हैं और आपका चार्जिंग पाइल, चार्जिंग स्टेशन आपके कमरे के अंदर एक कॉर्नर पे रखा हुआ है, तो वो वहां से पावर को डिलीवर करके आपके phone को charge कर देगा। तो फिर बात आती है कि कैसे आखिर ये आपके phone को charge कर पाएगा, तो आपको चलना पड़ेगा मेरे साथ 2020 के सीईएस में और वहां पे आपको मिलना पड़ेगा guru से। और अभी जो आप ये इमेज देख रहे हैं ये है इमेज guru का, और ये भी बहुत ज्यादा सिमिलर prototype था एमआई के एयर चार्ज से, क्योंकि इसके अंदर भी आपको बीम फॉर्मेशन साथ में mmwave की हेल्प से phone को charge करने की बात कही गई थी और यहाँ पे दिखाया भी गया था कि कैसे कोई भी डिवाइस वायरलेसली charge हो पाएगा। और क्योंकि यहाँ पे mi air charge के अंदर भी mmwave की हेल्प से डिवाइस को charge किया जाएगा, इसलिए मुझे लगा कि ये guru जो था वो बहुत ही ज्यादा सिमिलर है एमआई के एयर चार्ज से, इसलिए मुझे लगा कि मुझे आपको ये जानकारी देनी चाहिए। और जहां तक mi air charge के टेक्निकलिटीज की बात कर ले तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि इन्होंने बताया है, इनके तरफ से जो भी आया स्टेटमेंट वो ये है कि इसके अंदर, इस डिवाइस के अंदर आपको 5 फेज इंटरफेस एंटीना है, जो कि ये डिटेक्ट कर पाएगा कि जिस डिवाइस को charge करना है वो डिवाइस एक्चुअल में है कहां। और साथ में आपको फेज कंट्रोल्ड एरे मिलेगा, जिसके के अंदर आपको 144 एंटीनाज है जो कि ट्रांसमिट कर पाएंगे मिलीमीटर वेव को डायरेक्टली आपके फोन के अंदर। डायरेक्टली का मतलब ये है कि बीम फॉर्मेशन के थ्रू। और जिस डिवाइस को charge करना है, अगर आप यहाँ पे फोन की बात कर ले तो यहाँ पे भी एंटीनाज का एरे मिलेगा और यहाँ पे आपको जो दो मेन कंपोनेंट बोल रहे हैं आप, वो यहाँ पे होगा एक बीकन एंटीना जो कि ये बताएगा कि आपका डिवाइस एक्चुअल में किस पोजीशन पे है, किस जगह पे है, एग्जैक्टली है कहां पे। और दूसरा जो होगा वो आपका रिसीवर होगा जो कि एरे होगा 14 एंटीनाज का, जो कि चार्जिंग स्टेशन या फिर चार्जिंग पाइल से भेजे हुए पावर को रिसीव करेगा और आपके फोन के अंदर साथ के साथ लगा रहेगा एक रेक्टिफायर सर्किट जो कि मिले हुए mmwave को कन्वर्ट कर देगा डीसी पावर में, ताकि आपका फोन इस डीसी पावर के थ्रू charge हो पाए। और अगर बीम फॉर्मेशन के फायदे की बात कर ले तो इसका मतलब यह होता है कि आपके डिवाइस पे ये बिल्कुल फोकस्ड पावर भेज पाएगा। जैसा कि आप एक कनकेव रिफ्लेक्टर की बात कर लें, मींस कि आप एक टॉर्च की बात कर लें, आपके फोन का टॉर्च बिल्कुल भी नहीं, एक जो नॉर्मल टॉर्च होता है मैं उसकी बात कर रहा हूं, जहां पे कि आपको रिफ्लेक्टर एक कनकेव मिरर की तरह होता है और बिल्कुल एक फोकस्ड लाइट कहीं पे आप उससे भेज सकते हैं। ठीक ऐसा ही थोड़ा सा आपका बीम फॉर्मेशन भी होता है। और दूसरी बात यह होती है कि अगर आप वाईफाई राउटर की बात कर ले तो पूरे एक स्फेयर में वाईफाई का सिग्नल फैला रहता है, लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। यहाँ पे जिस डिवाइस के अंदर पावर भेजनी होगी वहां पे बीम फॉर्मेशन के थ्रू यहाँ पे उस पावर को भेज दिया जाएगा। और साथ के साथ एमआई का यह भी कहना है कि अगर डिवाइस और charger के बीच में कोई ऑब्स्टेकल आता भी है तो इससे चार्जिंग एफिशिएंसी पे कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। बट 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 अगर आप एक सस्ते से सस्ता फोन अभी के समय में खरीदते हैं, यानी कि दस हजार रुपए से अंदर का भी फोन आप परचेज करते हैं, तो 90% फोन के बॉक्स के अंदर आपको जो भी charger दिया रहता है वो भी आपको मिनिमम 10 what का पावर सप्लाई आपके फोन को देता है ताकि आपका phone charge हो पाए। लेकिन यहाँ पे जो MI का एयर चार्ज है ये आपको मैक्सिमम पावर किसी भी डिवाइस के अंदर 5 वॉट का ही दे पाएगा। हालांकि यहाँ पे एक बात अच्छी है कि यहाँ पे आप एक से ज्यादा डिवाइस यहाँ पे साइमल्टेनियसली charge कर पाएंगे, लेकिन हाँ ईच डिवाइस आपको 5 वॉट का ही पावर मिलेगा charge होने के लिए। और अब जब बात यहाँ पे mi air charge के mmwave के थ्रू आपके डिवाइस को charge करने की है, यानी कि मिलीमीटर वेव के थ्रू आपके डिवाइस को charge करने की है, तो यहाँ पे 5G का जिक्र ना हो ऐसा हो नहीं सकता है। मैंने एक वीडियो बनाया था टावर रेडिएशन को लेके, उसके कमेंट्स में अगर आप जाके देखेंगे तो उसमें बहुत सारे लोगों ने लिखा है कि टावर के रेडिएशन की वजह से आसपास के जो भी बर्ड्स पहले देखने को मिलते थे वो अब बहुत कम हो गए हैं। साथ में कबूतर, पीजन्स के जो दिमाग में इनबिल्ट जीपीएस होता है वो भी अब सही तरीके से काम नहीं करता है, इसलिए वो रास्ता भटक जाते हैं। साथ में माइक्रोवेव की वजह से आपके बॉडी के अंदर का लिक्विड जो है वो गर्म हो जाता है या फिर आपका ब्रेन जो है वो गर्म हो जाता है। और ऐसी तरह तरह की बातें जो कि अभी भी आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको भी ऐसा लगता होगा, लेकिन अगर मैं साइंस के नजरिए से देखूं तो उनका ये कहना है क्योंकि ये एक नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन है तो इसका आपके बॉडी पे बहुत ज्यादा असर नहीं होने वाला है। तो अभी भी ये एक बहस का मुद्दा है कि आखिर साइंस सही है या फिर हम लोग जो सोचते हैं वो सही है। तो मैं इस पे बिल्कुल भी कोई एक कंक्लूजन नहीं दूंगा, क्योंकि एक झूठा कंक्लूजन देके मुझे बिल्कुल भी हीरो नहीं बनना है यहाँ पे। और जहां तक बात है mi air charge के कमर्शियलाइजेशन की, तो आपने यहाँ पे ubeam 2017 में देखा, guru को 2020 इसके CES में देखा, ठीक यहाँ पे भी आपको MI का एयर चार्ज एक prototype है, ये कब तक आएगा, कहां कहां आएगा और कितने में आएगा, इस बात की जानकारी अभी बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि यहाँ पे मैं आपको एक बात और ये बता दूं कि मोटो ने यानी कि मोटोरोला ने अपना एक चार्जिंग स्टेशन जो कि बिल्कुल वायरलेस होगा, उन्होंने भी ऐसा ही कुछ दिखाया है। हालांकि उनका चार्जिंग स्टेशन या फिर चार्जिंग पाइल काम कैसे करेगा इसकी कुछ भी जानकारी अभी तक नहीं है। लेकिन एक बात की जानकारी जो बिल्कुल श्योर है वो तो ये है कि आने वाला समय आपको over the air charging का होने वाला है, यानी कि एक true wireless charger आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों मेरे हर वीडियो में कोशिश ये होती है कि आपके और नई टेक्नोलॉजी के बीच का ब्रिज मैं बन पाऊं और ये ब्रिज कितना स्ट्रांग होगा ये आपके हाथ में है। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप जुड़े थे untechary पे। मुलाकात फिर से होगी, लेकिन अब तक के लिए थैंक यू एंड धन्यवाद।